आज मैं आपके लिए बहुत सारे tips and tricks के साथ एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो आप रेस्टोरेंट में खाते हैं। रेस्टोरेंट में आपको इतना सारा पैसा भरना पड़ता है, लेकिन आप घर में बनाएँगे तो ये बहुत कम पैसे में बन जाएगी। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में टेस्ट भी वैसे ही आएगा और कलर भी वैसे ही आएगा। तो चलिए दोस्तों, आप देर नहीं करते और रेसिपी शुरू करते हैं। एक बाउल में हमने हंकर्ड ले लिया है तो हंकर्ड को आप एक छन्नी में जैसे कर्ड को आप डाल दें और आधा घंटे तक डला रहने दें, जिससे कि उसका सारा पानी निकल जाएगा या किसी कपड़े में टांग के भी आप रख सकते हैं। इसके बाद हमने अदरक लहसुन को कद्दूकस कर लिया था, आप इसका पेस्ट भी ले सकते हैं।
एक और डालो दो चम्मच डालिए उसमें।
और कश्मीरी लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च से हमारी रेसिपी का बहुत अच्छा कलर आएगा। तो अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो आप नॉर्मल लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। अब हमने भुना जीरा डाल दिया है, इसके बाद हमने नमक डाल दिया है।
चलने दो चलने दो चल रहा है।
अब हम इसमें काला नमक डालेंगे। तो काले नमक से भी हमारी रेसिपी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो इसलिए आप इसको ज़रूर डालें। इसके बाद हम इसमें हल्दी डालेंगे और हल्दी के बाद हम इसमें चाट मसाला डालेंगे। तो आप सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें डालें, तभी आपकी रेसिपी का टेस्ट बिल्कुल मार्केट स्टाइल में आएगा। अब हमने थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया है और इसके बाद हम कसूरी मेथी डालेंगे। तो कसूरी मेथी को आप हाथों से रब करें और इसके बाद आप इसमें डाल दें। और इसके बाद हम बेसन डालेंगे। बेसन हम दो चम्मच डालेंगे। बेसन को हमने पहले ही रोस्ट कर लिया था, बिना कुछ डाले ही सूखा ही हमने रोस्ट कर लिया था। हल्का सा कलर चेंज होने तक हमने रोस्ट किया था इसको। अब हम इसमें ऑयल डालेंगे। तो ऑयल में हमने मस्टर्ड ऑयल लिया है। मस्टर्ड ऑयल को हमने ऐसे ही डाल दिया है। आप चाहे तो इसको गर्म करके, अगर आपकी इसकी स्मेल अच्छी नहीं आती तो आप इसको गर्म करके भी डाल सकते हैं या दूसरा ऑयल भी डाल सकते हैं। इसके बाद हमने इसमें नींबू का रस डाला है और अब हम इसमें धनिया पत्ती डालेंगे। तो धनिया पत्ती ऑप्शनल है, अगर आप आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लें जिससे कि सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स हो जाए और एक ये गाढ़ा सा पेस्ट बनके बिल्कुल तैयार हो जाए। तो देखिए हमारे पेस्ट का कलर भी अच्छा आ गया है और इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। हमने सारे मसाले ऐड किए हैं इसलिए इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है। बिल्कुल मार्केट में जो आते हैं ना रेसिपी बिल्कुल वैसी ही खुशबू है। तो देखिए कितना अच्छा कलर भी आ गया, अच्छा सा पेस्ट बन के भी तैयार हो गया।
इसको हम स्मोकी फ्लेवर देना मतलब दिखाएँगे नहीं पर ऐसे देना है।
तो पेस्ट की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कि इतना ही गाढ़ा होना चाहिए और इससे ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए।
कर देंगे कर दूँ
अब हम इसमें सब्जियाँ ऐड करेंगे। तो सब्जियाँ में हमने प्याज ली है, प्याज को बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है और इसके बाद हम इसमें शिमला मिर्च डालेंगे। शिमला मिर्च को भी हमने कट कर लिया है बड़े बड़े पीसेस में। तो आप जैसे प्याज और शिमला मिर्च डाल रहे हैं तो बड़े बड़े पीसेस में ही कट करें और इसको हम मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद इसके बाद पनीर डालेंगे तो पहले प्याज तो टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लें। जब आप पनीर डालें तो सॉफ्ट हाथों से ही मिक्स करें, क्योंकि पनीर बिल्कुल सॉफ्ट होता है तो उसको टूटने का डर होता है। तो इसलिए पहले प्याज और टमाटर को अच्छे से मिक्स कर दें।
दोनों ही बना के दिखा देते एक इस
तो अब हम इसमें पनीर ऐड करेंगे। तो पनीर के भी बड़े बड़े क्यूब काटना है, हमें छोटी छोटी नहीं काटना है। इसके इतने साइज़ के टुकड़े होने चाहिए और इसको बिल्कुल सॉफ्ट हाथों से ही मिक्स करें। नहीं तो पनीर आपको पता ही कितना सॉफ्ट होता है, ये टूट भी सकता है।
हल्के हाथों से मिक्स करना पनीरों को तो।
पनीर को हमें तब तक मिक्स करना है जब तक कि जो दही का पेस्ट है ना, वो पनीर में चारों तरफ़ अच्छे से लग ना जाए। अब हमारे पनीर में अच्छे से पेस्ट लग गया है और इसको आप चाहे तो हाथों से भी मिक्स कर सकते हैं। अब इसको हम आधे घंटे के लिए ढककर रख देंगे। तो आधा घंटा हो गया है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप 10-15 मिनट के लिए भी ढककर रख सकते हैं या फिर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप दो घंटे के लिए भी ढककर रख सकते हैं। तो अब मैंने एक स्टिक ली है। तो इसमें हम एक एक करके पनीर और जो प्याज और कैप्सिकम के पीसेस हम इसमें लगा देंगे। तो अगर आपके पास ऐसी स्टिक नहीं है तो मैं दूसरा भी आइडिया बताऊंगी कि आप दूसरे आइडिया से किस तरीके से इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने प्याज लगा दिया है और इसके बाद कैप्सिकम, इसके बाद हम पनीर लगाएंगे। अगर आपका पनीर ज़्यादा सॉफ्ट है तो आप इसको सब्जियों के बीच में लगा दें और सब्जियों से इससे टाइट कर दें। जैसे पनीर के आसपास जैसे मैंने लगाई है ना दूसरी सब्जियाँ, उससे इस पनीर को टाइट कर दें। तो आप इस तरीके से सारी सब्जियाँ स्टिक में लगा दें। तो ये देखिए बीच बीच में आप सब्जियाँ भी लगाते जाएं और कुछ पनीर के पीसेस भी लगाते जाएं। तो मैंने सारी सब्जियाँ लगा दी हैं और अब हम इसको रोस्ट करेंगे। तो ये देखिए सारी सब्जियाँ हमारी लग गई हैं। तो स्टिक है तो आप इस तरीके से लगा दें और इसको गैस पे हम रोस्ट कर लेंगे। तो गैस की फ्लेम को फुल रखें और ऊपर से स्टिक को घुमाते जाएं और चारों तरफ से अच्छा सा रोस्ट कर लें इसको। तो आपको पता ही चल जाएगा कि इसमें थोड़ा सा कलर आ जाएगा, थोड़ा सा निशान पड़ जाएंगे सिकने के। तो जब तक हमें सेकना है तो आप इस तरीके से घुमाते जाएं और इसको अच्छा सा सेक लें, रोस्ट कर लें। तो इसको सिकने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेंगे और इसको दो से तीन मिनट में ये आराम से सिक जाएगा। तो जब ये सिक जाएगा तो इसको निकाल के दूसरे जो पनीर के पीसेस हैं वो लगा दें और उसको सेक लें। तो इनको सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो ये देखिए आपको दिख ही रहा होगा कि हल्का हल्का सिकने भी लगा है। ये देखिए कितना अच्छा सिक गया है ना, इसमें कलर भी आ गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। तो अब मैं दूसरा तरीका भी आपको दिखाऊंगी कि दूसरे तरीके से हमें कैसे सेकना है। तो इसके लिए हमने नॉन स्टिक पैन लिया है। नॉन स्टिक पैन में हम थोड़ा सा बटर डाल देंगे। बटर को इस तरीके से फैला देंगे। तो जब हमारा बटर अच्छे से गर्म हो जाए, जब हमारा पैन अच्छे से गर्म हो जाए, तो इसके बाद हमने हमारे जो सब्जियों के पीसेस हैं ना और जो पनीर के, वो एक एक करके फैला देंगे। तो ध्यान रहे कि इकट्ठा नहीं डालना, बस हमें एक एक करके सब्जियों के पीसेस फैलाना है और पनीर के पीसेस। तो इस तरीके से आप फैला दें।
एक एक करके फैलाने से ये होता है कि जो हमारी सब्ज़ियाँ हैं वो एक एक करके अच्छे से सिक भी जाती हैं और उनमें अच्छा सा कलर भी आ जाता है। अगर आप इकट्ठी डालेंगे तो कुछ सिकेंगी, कुछ नहीं सिक पाएँगी, तो इसलिए आप एक एक करके डालें और थोड़ी देर में आप इनको आ, सारी सब्जियों को पलटा दें, तो जिससे कि ये दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक जाए और इनमें अच्छा सा कलर आ जाए। तो फ्रेंड्स, ये हमने पनीर टिक्का बनाया बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में, तो आप घर पर ही बना सकते हैं। अगर आप बाहर मार्केट में से लेके आते हैं या वहाँ खाते हैं तो कितना महंगा पड़ता है, तो आप पनीर लेके आए और इस तरीके से आप बना लें तो आपको कम पैसे में इतनी अच्छी रेसिपी मिल जाएगी बिल्कुल मार्केट स्टाइल में। तो अगर कोई गेस्ट आ रहा है तब भी आप बना के उनको सर्व कर सकते हैं। तो इसमें आप बस मैरिनेट करके रख दें पहले से, और गेस्ट आएंगे तो उस टाइम आप फटाफट इसको बना दें, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। तो हमारे पनीर टिक्का बिल्कुल बन के तैयार है। अब हम इनको निकाल लेंगे। तो देखिए, ये स्टिक वाले निकाल लेते हैं पहले और उसके बाद जो हमने पैन में लिए थे वो निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वहीं दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, तो बेल बटन को भी प्रेस कर दें। तो ये देखिए, अभी मैं इसमें दूसरे भी निकाल लेती हूँ। ये मैंने दूसरे भी निकाल लिए हैं। आप ऊपर से चाहे तो इसमें चाट मसाला और नींबू का रस फिर से ऐड कर सकते हैं, फिर से डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आपको इस रेसिपी का खाने का मन करे तो आप इस तरीके से बना सकते हैं और अपने गेस्ट को भी खिला सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.